नमस्कार, मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar. मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्त हूँ। महाराष्ट्र में पिछले 37 साल से अकोला में प्रैक्टिस करता हूँ। आज हम बात करेंगे Mentally Strong कैसे बने उसके बारे में। कोई भी सिचुएशन में, सिचुएशन चाहे कैसी भी हो, परिस्थिति चाहे कैसी भी हो, हम कैसे स्ट्रांग होकर उसका सामना कर सकते हैं वो हम देखने वाले हैं। क्या कि आजकल के लाइफ में बहुत ही फास्ट लाइफ चल रहा है, इतना टेंशन, इतना प्रेशर है, काफ़ी सारा स्ट्रेस आता है। फाइनेंशियल स्ट्रेस, सर्विस मिल नहीं है, फाइनेंशियल स्ट्रेस, सर्विस नहीं है इसलिए प्रॉब्लम, सर्विस मिली है प्रमोशन नहीं मिल रहा है, प्रमोशन मिला है ट्रांसफ़र हो गई है, सर्विस छोड़ने का है बिजनेस चालू करना है, बिजनेस चालू किया वहाँ नुकसान आ रहा है, लोगों के साथ में बनती नहीं है, स्टाफ सुनता नहीं है, ऑफिस जाना है तो बॉस जो है वो बहुत खतरनाक है, उससे पट्टी नहीं है तभी नौकरी छोड़ना कि नहीं छोड़ना उसके बारे में चिंता है। फिर रिश्तों में बहुत कमजोरी आई हुई है, रिश्ते नहीं जमते हैं। ऐसे काफ़ी सारे सवाल लोगों के दिमाग में रहते हैं और चिक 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 चालू रहती है। लोगों को ये भी है कि हमको पैसा नहीं है तो पैसे से खरीदने वाली चीज़ जो है कि विदेश जाना है, विदेश का टूर निकालना है, मकान बांधने का है, घर अपना खुद का होना चाहिए ऐसा लगता है, बाइक खरीदनी है या बाइक वाला जो है उसको कार खरीदनी है। तो ऐसे सभी प्रॉब्लम्स में क्या करें ऐसा सवाल हमको आता है और फिर हम डिस्टर्ब होते रहते हैं। मैं आपको भी बताऊंगा कुछ पॉइंट्स कि जिसमें आप गौर से देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि भाई ये स्ट्रेस मेरा कम हो रहा है और स्ट्रेस कम हो गया, प्रेशर कम हो गया तो डेफिनेटली आप अच्छी लाइफ जी पाओगे। तो नंबर 1 का पॉइंट जो है वह है कि भाई आप अपनी फीलिंग जो है ना वो आपने एक्सप्रेस करना चाहिए। नंबर 1, आपको खुशी है तो खुशी भी एक्सप्रेस करो लोगों के साथ में, आपको दुख लग रहा है तो दुख भी एक्सप्रेस करो लोगों के साथ में, शेयर करो। ऐसा बोला जाता है कि सुख जो है, अच्छाई जो है वो लोगों के साथ में शेयर करते तो मल्टीप्लाई होती है, दुख जो होता है वो लोगों के साथ में शेयर करते तो आधा हो जाता है। तो अपनी फीलिंग जो है वो शेयर करो, जो भी आपको लगता है वो शेयर करो। उसके लिए आपके पास में ऐसे व्यक्ति होना चाहिए, वो दोस्त में से हो सकता है, अपना कजिन हो सकता है, कि जिसके पास में आप खुलकर सभी बातें बोलते हैं, जिसमें कुछ भी प्राइवेट नहीं है, सीक्रेट नहीं है, ताकि मन की सब बातें आप खुल के उसके साथ में बोल रहे हैं। तो ऐसा एक दोस्त। नंबर 2 का पॉइंट है कि आपने खुद को टाइम देना चाहिए। जब आप खुद को टाइम देते हैं तो आप सोचते हैं, सोचकर कुछ क्रिएटिविटी कर सकते हैं, मन को शांति मिलती है। मेडिटेशन आप करेंगे, सेल्फ hypnosis करेंगे, सेल्फ अफर्मेशंस देंगे और खुद के साथ कुछ टाइम आपने बिताना चाहिए। Just be with yourself, be with yourself, BWY, be with yourself day. तो आप निकालो तो उसमें आपको मन को बहुत शांति मिलेंगी, क्रिएटिविटी होंगी और रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी उसमें से आप बाहर निकलेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। वैसे ही अपने खुद को टाइम देना, वैसे ही अपने फैमिली को टाइम दो, उनके साथ में बातचीत करो।
और जब फैमिली को टाइम देते हैं, उनके साथ में टाइम बिताते हैं, तो बॉन्डिंग फैमिली का बहुत अच्छा हो जाता है। तीसरा जो पॉइंट है वो है कि accept the negativity in every positivity. क्या होता है कि हमारे मन जैसी बातें होती नहीं है तो हमको बहुत दुख हो जाता है, अपसेट हो जाते हैं और फिर बहुत डिस्टर्बेंस आ जाता है मन को। जो भी परिस्थिति हो रही है, जो भी कंडीशन है, जो भी सिचुएशन है, चाहे अपने खिलाफ हो, उसमें क्या पॉजिटिविटी है वो देखकर उसके प्रति हमने आभार व्यक्त करना चाहिए, कृतज्ञता व्यक्त करना चाहिए, धन्यवाद व्यक्त करना चाहिए, जो भी सिचुएशन है वो। फॉर एग्जाम्पल समझो अभी मुझे किसने, ट्रैफिक वाले ने, ट्रैफिक हवालदार ने पकड़ लिया और मुझे दंड किया 500 रुपये का, तो मैं डिस्टर्ब हो जाता हूँ, अपसेट हो जाता हूँ। तो इसके बदले में देखना चाहिए कि भाई इसमें मैं क्या अच्छाई देख सकता हूँ। इसमें अच्छाई मैं देख सकता हूँ कि भाई ट्रैफिक हवालदार ने मुझे पकड़ा और फाइन किया, तो अभी इसमें से मुझे सीख मिल गई कि मैंने रॉन्ग साइड जाना नहीं चाहिए और सब लोगों को बताना चाहिए कि भाई रॉन्ग साइड मत जाओ। उसने मुझे फाइन किया क्योंकि मेरे पास में कागज़ बराबर नहीं थे, जो पेपर्स होना चाहिए व्हीकल के, मेरे ड्राइविंग लाइसेंस वो बराबर होना चाहिए, वो भी मेरे पास में बराबर नहीं थे। तो वो भी आप जब ड्राइविंग करते हैं तो आपके पास में पेपर्स बराबर होना चाहिए। और जब मैंने देखा तो मेरा ड्राइविंग लाइसेंस जो था वो एक्सपायर हो गया था। तो मुझे ये भी सीख मिली कि नहीं, अपने लाइसेंस जो है वो समय समय पर अपने को रिन्यू करना पड़ता है। तो ये सीख हमने, वो पुलिस वाले ने मुझे पकड़ लिया, वहाँ से मुझे मिली है। तो ये जब आप देखते हैं कि हर निगेटिविटी में पॉजिटिविटी, तो आपको बहुत अच्छा लगेगा और आपका माइंड भी स्ट्रांग बनेगा। फिर नेक्स्ट पॉइंट ऐसा होता है कि भाई accept challenges in life. Life is full of problems. ऐसा भी हम बोलते हैं कि life is full of problems, एक प्रॉब्लम हो गया दूसरा, दूसरा प्रॉब्लम हो गया तीसरा, तो हमको फेस करना ही है। मगर हम जब बोलते हैं कि वो प्रॉब्लम है तो फिर हमारे सामने बहुत निगेटिविटी आ जाती है, वो क्या प्रॉब्लम है, ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गया, ऐसा हम बोलते हैं। तो उसके बदले भाई ये चैलेंज है और वो चैलेंज को मुझे हेड ऑन लेना है, टेक ऑन करना है, फेस करना है, सामना करना है उसका, और वहाँ से मुझे सोल्यूशन निकालना है। ऐसा यदि हम उसको फेस करते हैं तो हमको बहुत अच्छा लगेगा और हमको टेंशन, प्रेशर, स्ट्रेस कुछ भी नहीं आएगा। फिर पांचवा पॉइंट है कि भाई आप कंपैरिजन मत करो। जब आप कंपैरिजन करते हैं तो बड़ा प्रॉब्लम होता है। अभी मेरे पास में सपोज 5 लाख रुपए है या 5 लाख रुपए का मेरा लोन हो सकता है और 5 ही लाख का लोन होता है, टोटल मैं 5 लाख की व्यवस्था कर सकता हूँ और मुझे कार लेना है, तो मुझे क्या करना होगा कि भाई 5 लाख की ही कार मुझे लेना है और वो बजट की कार मुझे लेना पड़ेगा। तो यदि मैं दुखी हो जाऊं, अपसेट हो जाऊं कि मेरे दोस्त ने 8 लाख की कार लिया या 10 लाख की कार लिया, मेरी ऐसी इतनी हैसियत नहीं है और मैं डिस्टर्ब हो गया, तो प्रॉब्लम होता है। अभी क्या हो रहा है कि मैं कंपेयर कर रहा हूँ। आप कभी किसी से कंपेयर मत कीजिएगा, कंपैरिजन से आपको कभी सुख मिलेगा ही नहीं, क्योंकि आप जब 10 लाख वाली कार लेंगे तो आपकी नज़र जाएंगी और किसी के तरफ कि जिसके पास में 25 लाख की कार, फिर हम बोलेंगे कि भाई मेरे पास में 25 लाख वाली नहीं है, तो फिर आपको दुखी रहना है लाइफ में, सुखी कब होंगे? तो ये आपको बार बार हमको देखना है कि भाई हमको कभी भी कंपैरिजन नहीं करना है, मेरी साड़ी से उसकी साड़ी सफ़ेद क्यों, या ऐसा क्यों वैसा क्यों। हमारा मेंटलिटी क्या रहती है हमारी कि भाई मेरे पास में जो है वो उसके पास में नहीं होना चाहिए और उसके पास में जो है वो सब मेरे पास में होना चाहिए। ऐसा नहीं चलता, इससे हमको दुख मिलेगा। तो Mentally Strong रहना है तो कंपेयर करना ही नहीं है। कंपेयर करना है तो अपने आप से कंपेयर करो, अपने पास से कंपेयर करो, और पास से आज मैं ज़्यादा कर रहा हूँ क्या, मैं पाँच में मैं 500 रुपये का मैंने शर्ट खरीदा था, तो अभी मैंने क्या 600 रुपये में खरीद सकता हूँ शर्ट, उतनी मेरी हैसियत मैंने बढ़ा लिया है। मुझे 25,000 रुपये महीना मिल रहा था, क्या अभी ये महीने में मैं 30,000 कमा सकता हूँ क्या? तो ये करो, वो आपको स्ट्रांग बनाएगा मेंटली। फिर नेक्स्ट है कि जो मेरे पास में लोग आते हैं ना, वो बोलते हैं कि भाई मेरा हस्बैंड ऐसा है, मेरी वाइफ ऐसी है, और इतने झगड़े चालू रहते हैं हस्बैंड वाइफ में। स्पेशली अभी लव मैरिजेस हो रहे हैं, लिविंग रिलेशनशिप रहते हैं तब अच्छा रहता है, शादी हो गई तो झाड़ा चालू, डेटिंग करते हैं कुछ दिन तक फ्रेंड रहते हैं, बाद में शादी कर लेते हैं। शादी करने के बाद सब कुछ अच्छा अच्छा लगता है, बहुत अच्छा एक दूसरे का स्वभाव लगता है, शादी के बाद में झगड़े चालू। तो फिर हमारे पास में आते लोग कि नहीं उसको बदलो। मैं उनको बोलता हूँ कि आपका पार्टनर बदलने वाला नहीं है, आपका पार्टनर वहीं का वहीं रहेगा। दुनिया में 750 करोड़ की आबादी है, दुनिया में आप एक ही व्यक्ति को बदल सकते हैं और वो व्यक्ति है आप खुद। तो इसलिए किसी को बदलने की कोशिश मत करो, जो जैसा है वैसा उसका स्वीकार करो। जब आप स्वीकार करते हैं कोई भी व्यक्ति का, और जो भी उसमें अच्छाई है और जो भी व्यवहार वो अपने साथ में अच्छा कर रहा है उसके लिए आप thank you बोलते हैं, कृतज्ञ होते हैं, तो डेफिनेटली हम तो बदल जाएंगे ही जाएंगे, हमारा नजरिया बदल जाएगा और वो भी बदल जाएगा। तो हमको यदि लोगों को बदलना है तो पहले खुद को बदलो, खुद बदलेंगे तो लोग बदलेंगे। तो इस तरह से हम ये पॉइंट ध्यान में रखते हैं तो हमको पता चलेगा कि ये कुछ पॉइंट्स मैंने लाइफ के बताए कि जिसमें आप यदि वो अमल में लाते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, उसका अभ्यास करते हैं पॉइंट्स का और एग्जीक्यूट करते हैं, तो डेफिनेटली एक पावरफुल लाइफ आपकी होंगी, आप Mentally Strong बनेंगे और परिस्थिति कैसे भी हो, कुछ भी हो जाए, आप उसको फेस कर पाएंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा जरूर लोगों को शेयर करो। Thank you very much.